Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे अरिहंत वर्कबुक class 3 Hindi, जिसमें कि आज हम पढ़ने वाले हैं व्याकरण। व्याकरण में हम पढ़ेंगे Chapter4 vakya। ठीक है, तो आप भी अपना वर्कबुक निकालिए और मेरे साथ साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। और अगर आपके पास वर्कबुक नहीं है तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप वहां जाके इसे खरीद सकते हैं। तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं vakya. ठीक है, अब इसमें देखिए क्या कहा जा रहा है, निम्नलिखित शब्द समूहों को सही क्रम में रखकर vakya बनाइए। अब देखिए ये जो है ना कुछ गलत लिखा हुआ है, इसे आपको सही क्रम में लगाना है, सही सही बनाना है। तो गांव से लोग बाघ के डरे हुए थे, तो क्या होगा, गांव के लोग बाघ से डरे हुए थे। यहाँ पर है बाघ के डरे हुए थे, तो ये सही नहीं है, गांव के लोग बाघ से डरे हुए थे। का जन्म मीरा बहन इंग्लैंड में हुआ। अब यहाँ पर उल्टा पुल्टा लिखा हुआ है तो इसे सीधा करके हम लिखेंगे सही क्रम में। तो मीरा बहन का जन्म इंग्लैंड में हुआ। चाहिए करनी सैर प्रातःकाल, तो प्रातःकाल सैर करनी चाहिए। उसके बाद है कूद पेड़ पर रहा है बंदर, तो बंदर पेड़ पर कूद रहा है। है खाई वहाँ एक गहरी, तो वहाँ एक गहरी खाई है। पेड़ बहुत से में बगीचे हैं, बगीचे में बहुत से पेड़ हैं। तो इस तरह का vakya आपको एग्ज़ाम में दिया रहेगा, तो आप इसे इसी तरह से बनाएंगे कि आपको इधर उल्टा पुल्टा करके दिया हुआ रहेगा, इसे आपको सही क्रम में सजाना है। ठीक है, निम्नलिखित वाक्यों को शुद्ध करके लिखिए। मैंने आज वहाँ जाना है, तो ये सही नहीं है, शुद्ध करके लिखेंगे तो मुझे आज वहाँ जाना है। गांधी जी सच बोलता था, तो गांधी जी सच बोलते थे। तेरे को पिताजी ने बुलाया है, तो तुम्हें पिताजी ने बुलाया है। मानसून आ गई है, मानसून आ गया है। ये सब बच्चे अच्छा है, तो ये सब बच्चे अच्छे हैं। हम आपसे कहे थे, हमने आपसे कहा था। आज के समाचार क्या है, तो आज का समाचार क्या है। वहाँ चार बच्चा है, तो वहाँ चार बच्चे हैं। मैं पानी खा रहा हूँ, मैं पानी पी रहा हूँ। उसके बाद है लंबा लड़का नहीं कूद सके, तो क्या होगा, लंबा लड़का नहीं कूद सका। निम्नलिखित शब्दों का अपने वाक्यों में प्रयोग कीजिए। ठीक है, तो यहाँ पर शब्द है और इधर vakya है। अंधकार, तो क्या होगा, चारों ओर अंधकार फैला हुआ है। सिपाही, एक सिपाही ने चोर को पकड़ लिया। साधारण, वह एक साधारण लड़की है। शीतल, तो शीतल का क्या होगा, पानी कितना शीतल है। किसान, किसान खेत में हल चला रहा है। वीरता, हमें सैनिकों के वीरता को सलाम करना चाहिए।
निम्नलिखित वाक्यों में कुछ अशुद्धियाँ हैं, उन्हें शुद्ध करके वाक्यों को पुनः लिखिए। ठीक है, तो देखिए, दयानिधि को सब याद है, तो दयानिधि गलत है, दयानिधि को सब याद है, इस तरह से लिखेंगे। उसे पत्नी के लिए कुछ साड़ियाँ खरीदनी थी, तो उसे पत्नी के लिए, पत्नी गलत है, पत्नी के लिए कुछ साड़ियाँ खरीदनी थी, खरीदनी भी गलत है, तो इस तरह से सही लिखेंगे। आप सब मिलकर निर्णय कर लें, तो आप सब मिलकर निर्णय गलत है, निर्णय कर लें। बच्चों को शोरगुल से बचना चाहिए, तो बच्चों भी गलत है, बच्चों को शोरगुल, शोरगुल होगा, शोरगुल से बचना चाहिए। ठीक है, तो इस तरह से बनाना है। तो आपका वर्कबुक कंप्लीट हो चुका है। कैसा लगा आपको पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.